उत्राखन के उधम सिंग नगर में प्रॉपर्टी डीलर की मनमर्जी से आंजनता हो रही है परेशान सड़ा किनारे डाली जा रही काली राख कई बार इस्थानी लोगों ने विरोज किया लेकिन प्रॉपर्टी डीलर सुनने को राजी नहीं है लोगों में काफी आक्रोश हैं आपको बता दे दिनेशपूर धाने से मात्र 500 मीटर दूरी पर दिनेशपूर से पिपलिया गदरपूर जाने वाले सड़क से लगी हुई जमीनों पर प्रॉपर्टी डीलर प्लांटिंग का कारे कर रहे हैं प्लांटिंग में इस सड़के बनाने के लिए प्रॉपर्टी डीलर द्वारा फैक्ट्री से काली राख मंगवाई जा रही है जो सड़को के किनारे डाल दी जा रही है इसी सड़क से सेंकडो बच्चे प्रती दिन स्कूल कॉलेज आते जाते हैं एवं सिड़कुल जाने के लिए भी सेंकडो मजदूर इसी रोड से जाते हैं परंतु सड़क किनारे पड़ी काली राख से आम जनिता को काफी परिशानिया हो रही है लोगों का कहना है कि हमें जब दोनों साइट से गाड़ी आती है ऐसा लगता है कि भयंका राधी आ रही है पूरा धुआ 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 दिखाई देता है कभी भी कोई बड़ी दुरगटना हो सकती है आप मेरा फेस देख सकते हैं अभी गाड़ी निकलती यहां से और उसमें यह हाल हुआ है मेरा आप देख सकते हैं उपर से नीचे तक इतना नाट में चलेगी यह पूरा गला खराब हो जाता है डिल यहां से निकलना रहता है हमारा सर इसका पता नहीं किसने रास्ते में डलव परिशान है सभी परिशान है लोग जितने निकलने वाले इसको हो सके तो जल्दी जल्दी मदव उठाना चाहिए क्या करना अधिकारी को यह कह रहा है पिचला फड़ा सा इसको कहके तो उसमें यह दिख रहा है कि प्लोटिंग का काम हो रहा है और रोट बन रही है तो में जो मिंटी पड़ी हुए उसकी धूल आ रही है और अगर कोई रोट पे अगर कोई रखेगा या कुछ हो रहेगा तो अगर रखी हूँगी तो उसमें कारवाई करेंगे अधि कोई बड़ा दूर गड़ना के पहले दो बच्चे मेर भी गया इसी कह रहाना होता रहा कि तिक के लिए आप कारवे करेंगे